वेलकम टू माई चैनल आज की इस वीडियो में आपको एक बहुती यूसफुल वेबसाइट के बारे में बताने वाला हूँ जिससे कि आप अपने कोडिंग कैसी भी ड्रोइंग इसके अंदर क्रेट कर सकते हैं तो सबसे पहले अपने ब्रावजर को ओपन कर लेना है और इसके अंदर में सर्च करना है और यहां पर हमें सिंप्ली सर्च कर लेना है और यहां पर टैप कर लेना है इस तरह के से और सिंप्ली इसको सर्च कर लेना है और इस तरह के से आपकी वेबसाइट ओपन हो जाएगी तो सबसे पहले यहां पर आप इसका page का size adjust कर सकते हैं तो सबसे पहले हमें इस पर click कर देना है और यहां से इसका option आता है इसके अंदर start over option तो यहां से हम क्या कर सकते हैं इसके इंदर इसका page का size जैसे यहां से सारा option दिख रहे हैं यह होता है हमारा इसमें select option तो इसका काम सिर्फ selection करने के लिए होता है लेकिन इससे पहले हमें इसके अंदर कुछ draw करना पड़ेगा तो इसके बाद यहां पर next option आता है तो इस तरह के से में इसमें कैसे वादा दूगा पेड की अब इसके उपरेल पर searching में इस सारे के सारे समें पड़ा जाएंगे तो आपको जो भी पिइश्में से यूज करना है तो यहां से one clickमें आप इसको यूज़ कर सकते हैं तो इस तरीके से इसमें काफी सारे option मिल जाते हैं और इसको select टरना है तो यहां से से इसको select है कि इसका size हम यहां से छुटा कर सकते हैं और अगर हम इसमें कुछ mistake उचुकी है तो control प्लस जैड करके इसको undo भी कर सकते हैं इस तरीके से और जो नेक्स नहीं पर option आता है वह इसके अंदर और भी यहां आप सारे option है तो अभी auto draw से हम क्या क्या चीज़ इसके इंदर बना सकते हैं जैसे मुझे अगर यहां पर मैं कुछ circle बनाता है उस तरीके से तो इसमें देखे काफी सारे है चीज़ स्के थेंडर यहां पर यहां पर क्लिक करके सकते हैं और इसके बहुँत है उपके कर ले पिजनी ड्रो करना है वह आप इसमें ड्रो कर सकते हैं और अगर पैन का साइज अगर आपको बढ़ा करना है तो पैन का साइज आप यहां से बढ़ा कर सकते हैं यहां से इसको क्लिक कर देंगे तो पैन का साइज भी आप यहां पर बढ़ा कर सकते हैं और अगर पैन का कलर चे इसको में साइड में रखेता हूं और इसके बार से मैं क्या करना है इसके अंदर कुछ हमें टाइप करना है और wing कर सकते हैं तरीके से कि यहां से select tool का vy否 आपकेन एंपर आ पर सकते हैं फिर यहां पर आता है maintenance तो अभी जो हमने इसको जो drawing बनायी थी इसके अंदर हमें कुछ color fill करना है तो यहां से click करने हैं तो यहां से on-post color ग्लार आप किन हैं यहां से pick कर सकते हो और इस वाले option से यहां से color भी pick कर सकते हैं तो इसमें color करें कि उप आपशन आ रहे हैं इस तरीके से ड्रो कर सकते हैं color आपको इसका यहां से change करने का option मिल जाएगा तो color भी आप इसका change कर सकते हैं यह कुछ basic shape इसके अंदर दे रखे हैं इसके अंदर तो इस तरीके से इसके अंदर हम create कर सकते हैं और color भी हम इसके अंदर कुछ फिल कर देते हैं इस तरीके से फिर जो हमारा next option आता है वह होता है इसके इंदर जूम option तो यहां corner पे इसमें जूम करने का भी option मिल जाता हमें तो यहां से हम इसको जूम कर सकते हैं इस तरीके से और जैसे हम zoom के बटन पर क्लिक करेंगे तो इसके अंदर हमें उपर इसके टाइटल वार में कावसायरॉप से मिलते हैं इसको हमें कितना पर सेंट जूम इन या फिर जूम आउट करना है तो यहां पर मैक्सिमम दे रखा है साइज इसका 300 पर सेंट इसको इतना भी जूम कर सकते हैं और नॉर्मल करने मिल जाएगा यहां पर सिंप्ली क्लिक करना है तो आप इस फाइल को अपने कंप्यूटर के अंदर इस तरह के से डाउनलोड भी कर सकते हैं अभी हमारी जो फाइल है वह पीसी के अंदर भी डाउनलोड हो चुकिया इस तरह के से तो आप इसमें जो बिट्रोंग आए होगी तो वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना